ये है Project Infinity X का एक अनदर अपडेट जो कि हमारा 2.9 अपडेट है। और आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि इस ऑफिशियल अपडेट में क्या कुछ चेंज देखने को मिलता है, क्या चेंज लोग है, परफॉर्मेंस कैसा है और बाकी अदर चीज़ें किस तरीके से हमें देखने को मिलती है। बस ज़रूरत है आपको लास्ट तक वॉच करने की ताकि सारी जानकारी मिल सके। और इसे यूज करते हुए हो चुके दो दिन से ऊपर, क्योंकि बीच में टाइम नहीं मिला इसलिए वीडियो आपको नहीं मिल पाया। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। और अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहे F5 का। यहाँ पे आपका एओडी काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है, जहाँ पे बैटरी परसेंटेज और इस तरीके से आपको क्लॉक्स वगैरह देखने को मिल जाता है, जो कि बिल्कुल ही सही है। फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट में कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आती। डिफरेंट आपको डायलर देखने को मिलता है इसके जीएफ्स वाले बिल्ड के अंदर भी, जहाँ पे आपको कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह के सारे Benifits देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे जो कैमरा है वो आपका डिफॉल्ट पोको वाला कह लो या लाइका कह लो या फिर जो भी आपको समझना है वो आपको मिल जाता है, जो कि प्रॉपर काम करता है और आपको यहाँ पर दिक्कत नहीं आती। साथ ही साथ यहाँ पे डॉल्बी लेटेस्ट वाला यूज कर दिया गया है, जो कि पहले हमें देखने को मिलता था, जो कि भाई काफ़ी सही तरीके से आपको काम करते हुए नजर आएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली। साथ साथ सेटिंग के अंदर आते हैं तो यहाँ पे जो सेटिंग का लुक है ना, इसे आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो, कस्टमाइज कर सकते हो, इसका आपको सेटिंग मिल जाता है एक्स्ट्रा। साथ ही साथ यहाँ पे हम बात करें इसके अबाउट सेशन की, तो आपको देखने को मिल जाता है किधर गया भाई अबाउट, ये रहा 2.9 का ऑफिशियल अपडेट, जहाँ पे फ़ोन के स्पेक्स वगैरह है। यहाँ पे आपको 1 जून का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है, कर्नल है, मेंटेनर का नेम देखने को मिलेगा और ये हमारा इसका यहाँ पे बिल नंबर वगैरह आपको देखने को मिलता है। सिस्टम के अंदर जेस्चर्स पे अगर इन करते हैं तो यहाँ पे quick tap, torch, camera, one handed check वगैरह आपको देखने को मिल जाता है। पार्सल स्क्रीनशॉट वगैरह भी आपको देखने को मिल जाता है। फाइल ट्रांसफर वाला आपको ऑप्शन मिलता ही है। गेम बार लेटेस्ट यूज किया गया है, जहाँ पे सारे फीचर्स अनलॉक है और ये प्रॉपर काम करता है, इसमें आपको दिक्कत नहीं आती। फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपको यहाँ पे वर्किंग मिलता ही मिलता है। साथ साथ यहाँ पे आपको दिखाई देता है रिस्ट्रिक्ट यूएसबी का एक ऑप्शन, जो कि वर्किंग है। डिवाइस आपका इनक्रिप्टेड रहता है, जो कि बिल्कुल ही सही है। बैटरी के अंदर यहाँ पे आप देखोगे कि पर ऐप थर्मल प्रोफाइल और पावर टूल दोनों अलग दिखाई दे रहा है, जबकि रिसेंटली मैंने कुछ रोम में दिखाया था कि दोनों कंबाइंड हो चुका है, एक दूसरे के अंदर दिखाई दे रहा था। तो वहाँ पे लेटेस्ट वर्जन था, जबकि यहाँ पे थोड़ा पीछे वाला है, लेकिन हाँ ये अच्छे से काम करता है। तो यहाँ से आप आके सिंगल सिंगल एप्लीकेशन के परफॉर्मेंस को अपने हिसाब से मॉडिफाइड कर सकते हो और ये इंप्रूवमेंट आपको दिखाई देता है। जैसे कि आप देखो मैंने बेंच मार्क पे सेट कर रखा है इन्हें, तो यहाँ पे मुझे अच्छा रिजल्ट मिला। गेमिंग के टाइम आप गेमिंग पे डाल सकते हो कुछ इस तरीके से, जो कि आपको एक बेटर रिजल्ट प्रोवाइड करेगा और रिजल्ट आप देख पाओगे। बाकी इसका भी आप बेनिफिट ले सकते हो, अगर आप इसे ऑफ करते हो तो ये आपका एक्टिवेट रहेगा और उसके बाद आपको जो भी करना है पूरे ओएस के परफॉर्मेंस के साथ चेंजिंग ला सकते हो। तो ये सही है। बाकी यहाँ पे आपको ये सारे ऑप्शन मिलते हैं बेसिक वाले, जो कि आपके प्रॉपर काम करते हैं। अनदर मोड से साउंड के प्रोफाइल में आपको वही आपको डॉल्बी वगैरह देखने को मिल जाता है। साथ साथ नोटिफिकेशंस के अंदर नोटिफिकेशन हिस्ट्री है और बाकी नोटिफिकेशन कूल डाउन का ऑप्शन मिलता है। वॉलपेपर के अंदर आपको देखने को मिल जाता है आइकन का ऑप्शन, फॉन्ट्स वगैरह चेंज करने के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। लॉक स्क्रीन पे आप ऑलवेज ऑन वगैरह यूज कर सकते हो और ये देखने में काफ़ी ब्यूटीफुल लगता है। तो ये चीज़ भाई काफ़ी सही लगा, अगर आप यूज करना चाहते हो तो करो, अदरवाइज सिंपली आप ऑफ भी कर सकते हो।
साथ साथ डिफ़ॉल्ट सिंगल वॉलपेपर ही आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे ब्राइटनेस वगैरह सही काम करता है, कोई दिक्कत नहीं आती। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है जो कि आपका नाइट लाइट वगैरह है, जहाँ पे आप इंटेंसिटी वगैरह बढ़ा सकते हो। रिफ्रेश रेट मैंने अडप्टिव पे रख रखा है, आप चाहो तो फोर्सफुली वन ट्वेंटी इनेबल करो, ब्लर का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पे हाई टच पॉलिंग रेट वगैरह भी मैंने ऑन नहीं किया है, बट फिर भी आपको स्मूथ फील होता है, तो ये चीज़ अच्छी है। बाकी यहाँ पे एच बी एम आपको देखने को मिल जाता है, जो कि मैं तो यूज नहीं किया आज तक, आप यूज करते हो नहीं कमेंट जरूर करना मुझे एक बार। इसके बाद इसका ह्यूज कस्टमाइजेशन का सेशन आ जाता है, जहाँ पर आप यहाँ पे आओगे बटन के अलावा नेविगेशन के ऊपर, तो यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें नई देखने को मिलती है जो कि पहले थी फिर हटा दी गई थी और वापस कम बैक कर दिया गया है। जैसे कि यहाँ पे बैक जेस्चर्स का हिंट आपको मिल जाता है, ये ऑप्शन गायब था वापस से आ चुका है। अनदर यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड स्वाइप एक्शन का भी ऑप्शन मिल चुका है जो कि बीच में गायब कर दिया गया था। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे नई वापस से ऐड हुई है, जो कि एक तरीके से कह सकते हैं बहुत पुराना फीचर्स है। बाकी लॉक स्क्रीन पे आपको मिल जाता है वही क्लॉक वगैरह का कस्टमाइजेशन, जो भी आपको क्लॉक रखना है उसके हिसाब से आप कस्टमाइज करो, अप्लाई करो और वो आपको लॉक स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। बाकी विजेट्स वगैरह मैंने यहाँ पे सिर्फ सिर्फ दो ही सेट किए हैं, बाकी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। बाकी फिंगरप्रिंट का है, पॉकेट मोड का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, रीपर है, चार्जिंग एनिमेशन वगैरह, कैरियर लेवल वगैरह, और यहाँ पे डेफ्ट वॉलपेपर भी मिलता है और बाकी अदर ऑप्शन भी आपको मिल जाते हैं जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। वॉलपेपर के अंदर आपको वही सेम सेशन मिल जाता है। थीम्ड पैक के अंदर आपको है जो वॉलपेपर चेंजिंग का ऑप्शन मिलता है और ये प्रॉपर काम करता है। ऐसा नहीं कि आपको बार बार मैनुअली फोर्सफुली यूआई को रीस्टार्ट करना पड़ेगा, नहीं, यहाँ पे जैसे सेट करोगे आपका आ जाता है और ये आपका वर्किंग रहता है, तो इसमें आपको दिक्कत नहीं आती। बाकी यहाँ पे सेटिंग के यूआई में बदलाव करने का ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि ये रहा हमारा रैंडम वाला, आप ऑन कर सकते हो, सेटिंग का यूआई राउंड रखना है या फिर बाकी अदर वो चीज़ें बदल सकते हो। और आप यहाँ पे देखोगे कि जब मैं बैक करूँगा तो यहाँ पे जो सेटिंग का लुक है ये आपको चेंज होते हुए नजर आ जाएगा। तो यहाँ पे अभी चेंज नहीं हुआ है, लेकिन उसके लिए हमें क्या करना है, फिर से आना है कहाँ पे, थीम्ड के ऊपर, सेटिंग के ऊपर, और यहाँ पे जो कि डिसेबल है हमारा, इसे हम ऑन कर लेंगे, यूआई एक बार रिफ्रेश हो जाएगा। उसके बाद हम जैसे ही बैक करेंगे आपको सेटिंग का नया यूआई देखने को मिलेगा, जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो ये चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। फिर से चेंज करना है तो थीम्ड पैक पे सेटिंग के ऊपर यहाँ पे सेटिंग का यूआई वगैरह है, जिसे आप यहाँ से चेंज करो, सेटिंग को क्लोज कर लो एक बार फिर से और फिर से रीओपन करो, आपको अब नया लुक देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से ये चीज़ आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। बाकी यहाँ पे नेविगेशन के बाद साइड बार वगैरह आपको मिल जाता है, मिसलेनियस के अंदर ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं जो कि प्रॉपर वर्किंग है। लेकिन वन डे पहले गूगल ने अपना फिर से कांड कर दिया है, जिसकी वजह से जो स्पूफिंग वाले फीचर्स है जैसे कि ये हमारा, ये अब फेल हो चुका है, तो इसे आपको मैनुअली पास करना पड़ेगा। मैंने वन डे पहले ही वीडियो दिया है नया मेथड का कि कैसे हमें क्या करना है, और वो चीज़ें मैंने यहाँ पे अप्लाई भी कर रखा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो ये आपको पास देखने को मिलता है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आती, तो आप मजे से इसे फिक्स करके यूज कर पाओगे। गूगल कितना भी मेहनत कर ले इसे फिल करने का, हम लोग कोशिश करते रहेंगे इसे पास करने का, और फिर से हमने ये कर दिया। तो टोटल इसके ऊपर चार वीडियो मैंने दे रखा है, जिसमें से लेटेस्ट वाला भी फिलहाल वर्किंग है और उसका आप यूज कर लेना। लिंक मैं आपको दे दूंगा इसके डाउनलोड लिंक के साथ अटैच करके, ताकि आपको दिक्कत ना आए। और यहाँ पे जितने भी फीचर्स है बाकी अदर सारे काम करते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आती इससे रिलेटेड।
बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है वही कॉम्पैक्ट का ऑन गोइंग का आइलैंड वगैरह नोटिफिकेशन का कॉल से रिलेटेड वाइब्रेट का फीचर्स और बाकी यहाँ पे आपको मिलता है नोटिफिकेशन जो कि मैंने आपको शो कर ही दिया। बटन के अंदर आपको देखने को मिलता है वॉल्यूम बैक का परसेंटेज वगैरह लेफ़्ट एंड राइट करने का ऑप्शन एओडी का कस्टमाइजेशन आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। यहाँ पे क्यूएस का आपको ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे डुअल टोन का ऑप्शन मिल जाता है ट्रांसपेरेंट करने का ऑप्शन मिल जाता है क्यूएस कॉम्पैक्ट का आपको ऑप्शन मिल जाता है। अनदर यहाँ पे लिमिट कर सकते हो, बाकी यहाँ पे आपको प्रोसेसिंग बार देखने को मिल जाएगा। क्लॉक वगैरह आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो, हैप्टिक्स वगैरह भी आप बदल सकते हो। और यहाँ पे अलग अलग ई का भी ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। ब्राइटनेस स्लाइडर वगैरह भी आप सेट कर पाओगे। तो ये सारे कस्टमाइजेशन जो आपको दिखाई देना, ये सारे चीज़ें आप यहाँ से इसी टाइप से जो कर सकते हो, जो कि सही तरीके से काम करता है। बाकी स्टेटस बार के अंदर आपको यही सारे कॉमन से ऑप्शन मिलते हैं, जहाँ पे आपको जो बैकग्राउंड चिप्स वगैरह देखने को मिल जाता है क्लॉक का, जो कि यहाँ पे आप चेंज कर पाओगे, कई सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएँगे। फोर जी का आइकन को एल टी एल टी को फोर जी को ऑन करने का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है, जो कि पहले मिसिंग था, ऐड हो चुका है। असो फाइव जी इंडक्टर वगैरह आप ऑन कर सकते हो, बाकी यहाँ पे वही बेसिक्स ऑप्शन और पैडिंग कंट्रोल वगैरह आपको देखने को मिलते हैं। तो ये सारे कस्टमाइजेशन काफ़ी हद तक पहले भी थे, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे नई आई है, जो कि मैंने आपको दिखाया है। बाकी यहाँ पे अगर चेंज लॉक की बात करें तो मैं आपको चेंज लॉक ही दिखा देता हूँ। ये है हमारा वीडियो को रोक के देख सकते हो, डिवाइस साइड चेंज लॉक, जहाँ पे ओल्ड वाला हमारा जो डॉल्बी ऐड कर दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो फोर जी और एल टी का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। बाकी ई वाई को और भी ज़्यादा स्मूदर बनाया गया है, वॉलपेपर वगैरह के अंदर इंप्रूवमेंट की गई है और बाकी चीज़ों में यहाँ पे इंप्रूवमेंट किया गया है। तो ये तो हमारा डिवाइस का चेंज लॉक था और ये है सोर्स का चेंज लॉक, यानी जितने भी 2.9 के अपडेट आएंगे सभी में ये चेंज आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है allow adjust opacity of custom clock style वगैरह का है, इनेबल मोनेट कलर वगैरह टोगल में आपको देखने को मिल जाएगा, एम्बिएंट म्यूजिक ट्रैकर फीचर्स मिल जाता है, ब्लूटूथ से रिलेटेड इंप्रूवमेंट किया गया है, रिसाइज कर दिया गया है क्लॉक वगैरह के स्टेटस बार के अंदर। यहाँ पे आपको सेटिंग और मोर विजुअल रैंडम दिया गया है। साथ साथ यहाँ पे वही देखो हाइड I M E जो कि मैंने आपको दिखाया था, एक्सटेंडेड स्वाइप एक्शन जो कि ये भी मैंने आपको शो किया था। तो ये सारे ऑप्शन यहाँ पे है जो आपको देखने को मिलते हैं। कुछ कुछ चीज़ें जो इशू थी, सम एप्लीकेशन क्रैश कर रहे थे, उसे भी यहाँ पे फिक्स किया गया है। तो टोटल चेंज लॉक आपको ये देखने को मिलता है। और ई वाई रियली में काफ़ी स्मूथ है, काफ़ी सही तरीके से काम करता है, कोई दिक्कत नहीं आती। साथ साथ ये है इसका हमारा लॉन्चर का कस्टमाइजेशन वगैरह जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, इसमें भी आपको प्रॉब्लम नहीं मिलता। ये वॉलपेपर आपको चाहिए या फिर ये वॉलपेपर, दोनों वॉलपेपर मैं आपको डाउनलोड लिंक के साथ प्रोवाइड कर दूंगा, जो कि आप इसे डाउनलोड करने जाओगे तो वॉलपेपर भी एक्सेस कर पाओगे अगर आपको नीड है तो। अब रही बात परफॉर्मेंस क्या निकल के आता है तो वो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे इतने ही एप्लीकेशन देखने को मिलते हैं जहाँ पे प्ले स्टोर वगैरह इंक्लूड है और ये हमारा डिफॉल्ट वॉलपेपर। फर्स्ट टाइम ये डिफॉल्ट फेल रहता है, उसके बाद मैंने यहाँ पे इसे पास किया था फेल को, उसके बाद फिर से गूगल ने बैंड कर दिया जो कि वन डे पहले, क्योंकि डाले हुए दो दिन हो गए हैं, जो कि यहाँ पे हमारा फेल हो गया था। तो दोबारा मैंने इसे जो पास किया, जो क्योंकि ओनली टू टिक पास हुआ था, फिर पूरा प्रोसेस फॉलो करने के बाद अब तीनों पास हो गया, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है। तो कल का वीडियो देख लेना, उसके बाद आप तीनों को पास कर पाओगे, तो आपको दिक्कत है जो यहाँ पे नहीं होने वाले। इसके बाद बाकी दो चीज़ों के ऊपर नज़र डालते हैं तो यहाँ पे आपको है जो बूट लोडर लॉक का स्वूप भी साथ के साथ मिल जाता है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। डिवाइस भी आपका यहाँ पे कंप्लीटली सर्टिफाइड हो जाता है, कैमरा आपका वर्किंग रहेगा।
बैटरी ड्रॉप जो कि 88 के बाद मॉर्निंग में 85 देखने को मिलता है, जहाँ पे ओनली ऑन थ्री परसेंट का बैटरी ड्रॉप है और नाइन आवर्स ट्वेंटी सेवन मिनट का स्टैंड बाई टाइमिंग हमें देखने को मिलता है। ये है नॉर्मल टेस्टिंग हमारे सीपीयू थ्रोटल का, जहाँ पे थ्रोटल तो करते हुए नजर आता है, बट जैसे ही मैंने यहाँ पे परफॉर्मेंस बूस्ट किया, जो कि मैंने आपको दिखाया था थोड़ी देर पहले, तो यहाँ पे आप देखो चार लाख दस हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख चालीस हज़ार नाइन्टी का परसेंटेज, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन यहाँ पे निकल के आता है। वहीं पे हमारा अंटूटू हल्का सा डाउन साइड है, क्योंकि ये इलेवन इलेवन आता है, जबकि यहाँ पे आया है हमारा टेन, और यहाँ पे हीटिंग कंट्रोल भी है जो कि फोर्टी वन ही हमारा गया है। गीक बेंच काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन हमें देखने को मिला है, जो कि मैं कहूँगा कि काफ़ी अच्छा खासा है। बाकी यहाँ पे आपको जो फोटो स्टोरेज वगैरह अनलॉक देखने को मिल जाता है, गेमिंग सेटिंग भी अनलॉक मिल जाता है, क्योंकि ये सारे काम करते हैं। और सेकंड डे के बैटरी ड्रॉप की बात करें तो फोर्टी के बाद मॉर्निंग में आता है यहाँ पे थर्टी एट, यानी ओनली ऑन टू परसेंट का बैटरी ड्रॉप है, यानी first day three percent, second day two percent. तो यहाँ पे बैटरी के अंदर इंप्रूवमेंट दिखाई देता है एक दो दिनों के यूज के बाद, जो कि ये चीज़ मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सही लगी है। तो ये टोटल चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और रही बात इसे डालना कैसे है, तो आपको एफ डब्ल्यू फ्लैश करना होगा अपने इस रोम को फ्लैश करने से पहले, और आप ऑरेंज फॉक्स की हेल्प से इसे फ्लैश कर सकते हो या फिर आप A D B side load का मेथड फॉलो कर सकते हो। आपको जो भी अच्छा लगता है वो यूज करो, बट मैं रिकमेंडेड करता हूँ A D B side load method काफ़ी बेहतरीन रहता है, बट ऑरेंज फॉक्स की हेल्प से भी आप इसे फ्लैश कर पाओगे। तो सिंपल अपना रिकवरी ओपन करना है, ऑरेंज फॉक्स का एफ डब्ल्यू फ्लैश करना है, रोम को फ्लैश करना है, फॉर्मेट एंड रिबूट कर लेना है। ऐसे मैं लास्ट में एक इंस्टॉलेशन गाइड ऐड कर दूंगा, उसे देख के आप इंस्टॉल कर पाओगे। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. बस आज के लिए इतना ही था। Tata and bye bye. Please like करके जाना अगर आप अभी तक यहाँ तक वीडियो देखे हो तो। ओके, तो फ़ोन को ऑफ करने के बाद पावर बटन एंड वॉल्यूम आपको लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल रिकवरी ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे रिकमेंडेड है ऑरेंज फॉक्स या फिर साइड लोड। तो यहाँ पे जैसे ऑन होता है आपको अपना सबसे पहले डिवाइस का एफ डब्ल्यू फ्लैश करना है जो कि सपोर्टेड होगा, जिसे आपको सिंपली इंटरनल में रखना है, सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद स्वाइप कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पे डिफरेंट डिवाइस आपको शो कर रहा हूँ, आप अपना डिवाइस में ये काम करना और स्टार्टिंग में आप चाहो तो वाइप कर सकते हो या फिर नहीं भी करना, डेटा वगैरह चलेगा काम। तो मैंने यहाँ पे एफ डब्ल्यू फ्लैश किया, सेम आपको कर लेना है। उसके बाद आपको ये जो इन्फिनिटी एक्स है टू पॉइंट नाइन उसे सेलेक्ट करना है, जैसे कि मैंने सी एंड्रॉइड किया है, और स्वाइप कर देना है। ये कंप्लीट फ्लैश हो जाए कुछ ही सेकंड के अंदर। उसके बाद बैक आना है, डिलीट के ऑप्शन पे जाना है, फॉर्मेट पे जाना है, यहाँ पे यस टाइप करना है और फॉर्मेट पे क्लिक करके आपको फॉर्मेट कंप्लीट कर देना है। ये जरूरी है एंड में सारी फाइलें फ्लैश करने के बाद। उसके बाद सिंपल आपको रिबूट करना है, आपका phone within few minute boot कर जाएगा। बूट एनिमेशन के बाद आप सेटअप करके यूज कर पाओगे।